नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Gujarat SET से जो Notification आई हुई है उसके बारे में। ओके, तो डिटेल्स में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से Notification आपको डाउनलोड करनी है और Notification में उन लोगों ने क्या-क्या बताया, एग्ज़ाम कब है, फ़ीस कितनी है, ओके, एज लिमिट कितनी है, कौन सी लैंग्वेज में एग्ज़ाम होने वाली है, कितने सब्जेक्ट है, कौन से सेंटर है, सभी के बारे में हम डिटेल्स में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो बने रहिए वीडियो के साथ। वीडियो को सबसे पहले लाइक करना ना भूलिए और अपने दोस्तों को शेयर करना भूलना नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये ना एक नए काम होगा। अगर आप अपने दोस्तों तक ये Notification पहुंचाते हैं तो उनके लिए उनका भविष्य बन सकता है। ओके, तो ये नए काम में आप लोगों को देरी नहीं करनी है और सबको साथ में मिलकर सबका सपोर्ट करना है। चलिए, अब सबसे पहले हम उसकी वेबसाइट पर जाएंगे। तो वेबसाइट है आपकी W W W dot Gujarat SET, okay, Gujarat SET dot in, ये उसकी वेबसाइट है, वहाँ पर आपको जाना है। ओके, तो ये देखिए हम उसकी वेबसाइट पर आ गए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको पहला ही जो होम पेज होता है, होम पेज में यहाँ पर Notification दी हुई है, तो उसको यहाँ पर देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको डेट दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर डेट ऑफ एग्जामिनेशन। तो डेट है आपकी एग्जामिनेशन की 26 दिसंबर 2021 को। ओके, यानी कि आज से लेकर 6 महीने के बाद आपकी एग्ज़ाम होने वाली है। यहाँ पर फ़ी कलेक्शन के लिए स्टेप 1 दिया होगा और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए आपको स्टेप 2 कंप्लीट करना होगा। ओके, यानी कि सबसे पहले आपको फ़ी कलेक्ट करना है और उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा ऑनलाइन। ओके, और फीस भी आपकी ऑनलाइन ही आपको पे करनी है, ये हम आगे सब देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों देख लेते हैं कि यहाँ पर किस तरीके से हमें Notification में क्या-क्या दिया। उससे पहले मैं थोड़ा सा बता देना चाहती हूँ कि कुछ दोस्त बता रहे थे कि मैम क्वेश्चन पेपर कहाँ से देने हैं। ओके, तो जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है Gujarat SET के, आपको यहाँ पर वेबसाइट के मेन पेज पर यानी कि होम पेज पर ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑल ओल्ड क्वेश्चन पेपर, तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर ओल्ड क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिलेगा, पेपर 1 और बाकी के जो भी पेपर आपके दो पेपर होंगे, एक पेपर 1 होगा और पेपर 2 आपके सब्जेक्ट का होगा। ओके, तो पेपर 1 से लेकर आपकी सब्जेक्ट के सारे जितने भी सब्जेक्ट यहाँ पर दिए हैं उन सभी के पेपर आपको यहाँ पर मिलेंगे। और पेपर भी आपको मिलेंगे 2002 से लेकर 2019 तक के सारे क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम पेपर 1 की बात करते हैं तो उस पर मैं क्लिक करूँगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर सारे क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेंगे। एक और बात देखिए, यहाँ पर आपको गुजराती वेबसाइट और यहाँ पर लिखा होगा इंग्लिश। ओके, तो इंग्लिश और गुजराती दोनों में आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर पेपर को डाउनलोड कर सकते हो। यानी कि इंग्लिश पेपर भी आपको वहाँ पर मिलेगा और गुजराती दोनों साथ में ही होगी, इंग्लिश और गुजराती, ओके। तो अगर आपको जो आउट स्टेट वाले जो लोग गुजराती नहीं जानते हैं तो वो लोग ना यहाँ पर इंग्लिश वर्जन कर देंगे तो उनको वेबसाइट में सारी बातें इंग्लिश में देखने को मिलेगी। अगर हमारे गुजरात के लोग हैं तो उनको इंग्लिश नहीं आती है तो गुजराती लैंग्वेज में उनको देखना है तो वो लोग गुजराती लैंग्वेज पर जैसे ही गुजराती वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तुरंत ही उनको गुजराती में सारी डिटेल्स देखने को मिलेगी। जैसे कि यहाँ पर आपको गुजराती में सब कुछ लिखा हुआ दिख रहा है, ओके। और जैसे इंग्लिश करोगे तो सारा इंग्लिश में आ जाएगा। अभी हम इंग्लिश में ही करते हैं, ओके, ताकि आउट स्टेट वाले बच्चों को अच्छे से समझ में आ जाए। चलिए उसके बाद देखिए क्वेश्चन पेपर तो हमने आपको बता दिए कहाँ से आपको देखने हैं। उसके बाद उसके नीचे आपको ऑल ओल्ड आंसर की दी होगी, तो जितने भी क्वेश्चन पेपर आपके रखे गए उतने ही क्वेश्चन पेपर की यहाँ पर आपको आंसर की दी है। जैसे कि यहाँ पर देखिए पेपर वन में आंसर की दी है, दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक के सारे क्वेश्चन पेपर की आंसर की भी आपको यहाँ पर दी हुई है। जैसे कि सब्जेक्ट की बात करें तो देखिए मेरा साइकोलॉजी है, तो देखिए मैं साइकोलॉजी को आपको बताती हूँ। तो देखिए यहाँ पर दो हज़ार दो से लेकर यहाँ पर आप देख सकते हैं दो हज़ार उन्नीस तक के पेपर आपको यहाँ पर दिए हैं और आंसर की भी आपको दी हुई है। तो आप आराम से यहाँ से साइट पर से ही पेपर डाउनलोड कर सकते हो, आंसर की डाउनलोड कर सकते हो और अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हो, ओके। अब बात करते हैं कि जो भी नोटिफिकेशन आई है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो हम होम पेज पर चले जाते हैं। देखिए यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन वाला आपको एक आइकन दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है, वहाँ से ही आपकी नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये नोटिफिकेशन हम पहले डाउनलोड कर देते हैं और उसके बाद मैं आपको समझाती हूँ कि उसमें किस तरीके की सूचनाएं दी हुई है, ओके। तो ये मैंने डाउनलोड करना स्टार्ट किया है और उसे हम देख लेते हैं। चलिए अब हम उनको ओपन कर लेते हैं उसको। ओके चलो दोस्तों, अब ना हम आ गए हमारी जो पीडीएफ हमने डाउनलोड की है उस पर आ गए, ओके। तो अब आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये पीडीएफ हमने डाउनलोड करके ले ली है। चलिए उसके बारे में अब जानकारी आपको दे रहे हैं।
तो देखिए ये हमारी गुजरात स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट है, जी सेट जिसे बोला जाता है, ओके, और वो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए है, ओके। और देखिए उसकी जो एग्ज़ाम डेट है यहाँ पर आपको दिया हुआ है 26 दिसंबर 2021 संडे को आपकी एग्ज़ाम होने वाली है, ओके। और एक ही दिन सभी आ, सभी लोगों की एक ही दिन में एग्ज़ाम होगी, ये भी आपको याद रखना है। ये एग्ज़ाम जो कंडक्ट करवाए रहे हैं वो एमएस यूनिवर्सिटी का नाम आपने सुना होगा, महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी बड़ौदा, ओके, तो वहाँ से कंडक्ट करवाई जा रही है। अब देखिए अगर आपको कोई भी क्वेरी क्वेरी रहती है, ओके, तो आप यहाँ पर ईमेल आईडी दी हुई है, उस ईमेल आईडी पर मेल करके भी आप वो जानकारी प्राप्त कर पाते हो, ओके। और यहाँ पर ये वेबसाइट है जो हमने अभी वेबसाइट खोली थी, वही वेबसाइट आपको यहाँ पर दी हुई है। दो वेबसाइट है तो दोनों में से कोई भी वेबसाइट का यूज़ कर सकते हो, ओके। और कोई क्वेरी रहती है, कोई क्वेरी रहती है, आपको कोई क्वेश्चन पूछना होता है तो यहाँ पर ईमेल करके आप पूछ सकते हो। चलिए यहाँ पर इम्पोर्टेंट डेट की बात कर देते हैं तो आप लोग देख रहे हैं कि इम्पोर्टेंट डेट यहाँ पर दी हुई है कि फ़ी कलेक्शन करने की, यानी कि फ़ी पे करने के लिए आपको 21 जून 2021 से लेकर 21 जुलाई 2021 तक आप क्या कर सकते हो, फ़ी पे कर सकते हो। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की बात की जाए तो 21 जून 2021 से यानी कि आज से स्टार्ट हो रहा है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, ओके। और कब तक होगा तो 21 जुलाई 2021 तक आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, ओके, यानी कि एक महीना आपको दिया हुआ है। तो उसके बाद देखिए डेट ऑफ एग्जामिनेशन, आपकी डेट ऑफ एग्जामिनेशन 26 दिसंबर 2021 संडे को है, ओके। यहाँ पर थ्री स्टार लगाया गया है तो थ्री स्टार का मतलब क्या है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर थ्री स्टार का मतलब बताया है कि the date of examination is tentative and subject to change, okay. तो यहाँ पर टेंटेटिव डेट दी, दी गई है आपको, ओके। ये डेट डेट चेंज भी हो सकती है, ये यहाँ पर बताया गया है। चलिए अब आगे बात करते हैं तो थोड़ा सा ये ना, हाँ अब देखते हैं। देखिए अगर आप ना कोई भी कैंडिडेट है वो क्वालिफाई कर लेता है ये जी GSET की एग्ज़ाम, तो उसको क्या क्या डॉक्यूमेंट तैयार रखने होंगे, तो यहाँ पर ओरिजिनल कॉपीज़ आपको वहाँ पर शेयर करनी होगी, उनको भेजनी होगी, ओके। ये डॉक्यूमेंट आपको क्या करना पड़ता है, जो भी ऑफिस होती है, हेड हेड क्वार्टर होता है, वहाँ पर आपको भेजने होते हैं। तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में आपको क्या क्या होगा, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, यानी कि जो फॉर्म आप अभी भरने वाले हो उस फॉर्म की जो भी नग, आपकी प्रिंट निकलेगी उस प्रिंट को आपको अपने पास रखना है, ओके। जो जब आप एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हो तो आपको वो फॉर्म क्या करना पड़ेगा, हेड क्वार्टर पर आपको भेजना पड़ेगा, ओके। फिर फ़ी पेमेंट रिसिप्ट, जो भी फ़ी आप पे कर रहे हो, ओके, तो उसकी रिसिप्ट भी आपको रखनी पड़ेगी। और एग्ज़ामिनेशन हॉल टिकट, जो भी हॉल टिकट को लेकर आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो वो हॉल टिकट भी आपके पास ओरिजिनल होनी चाहिए। तो ओरिजिनल कॉपीज़ में आपको online application form, fee payment receipt और एग्जामिनेशन हॉल टिकट, ये तीनों आपको रखनी होगी, ओके। उसके बाद देखिए जेरोक्स कॉपी में आपको क्या क्या उसमें ऐड करना होगा, कौन से डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर रखने होंगे। तो एक तो आपका मास्टर डिग्री का जो सर्टिफिकेट होता है, ओके, यानी कि आपने जो भी पीजी किया है उसका जो सर्टिफिकेट है वो आपको, और ऑल ईयर्स या फिर आपके जो सेमेस्टर की अगर है तो ऑल सेमेस्टर की मार्कशीट, या फिर आपके ईयर वाइज अगर आपका मास्टर है तो आप क्या करेंगे, ईयर वाइज आपकी मार्कशीट को आपको रखनी होगी जेरोक्स कॉपी में, ओके। उसके बाद देखिए कास्ट सर्टिफिकेट, तो जो भी लोग S C, S T, S C B C, S C B C को हम ओ बी सी भी कहते हैं, ओके। तो यहाँ पर कोई भी कंफ्यूज नहीं होना कि ओ बी सी और एस सी बी सी में क्या है, ओके। तो ओ बी सी को ही हम एस सी बी सी कहते हैं। S C, S T, O B C वाले जो भी लोग हैं और ई डब्ल्यू एस जो जनरल कैटेगरीज में आते हैं और ई डब्ल्यू एस का जिनको लाभ मिल रहा है, तो ये सारे लोगों को क्या करना होगा, कास्ट सर्टिफिकेट की जेरोक्स कॉपी भी रखनी होगी। उसके बाद लेटेस्ट नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट, तो देखिए यहाँ पर बता देती हूँ कि क्रिमिनल नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट है वो ओबीसी यानी कि एस सी बी सी के जो लोग होंगे उनके पास होगा नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट, ओके। तो नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट में भी आपके देखिए 2018 का अगर आपके पास है तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा, क्योंकि तीन साल हो चुके हैं और आप सभी को पता है कि एस सी बी सी या ओबीसी का जो भी सर्टिफिकेट होता है वो उनकी वैलिडिटी तीन साल की होती है ना, तीन ईयर्स की होती है। तो जो जिन लोगों का 2018 का होगा उन लोगों को नहीं, या फिर उससे कम यानी कि 2017-16 वाला जो भी होगा तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा। वैलिड कौन सा माना जाएगा कि 2019 से आपका जो नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट होगा, 2019 या उसके बाद का जो भी नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट आपके पास होगा तो वो सर्टिफिकेट आपका क्या होगा, वैलिड माना जाएगा, ओके। तो ये खास याद रखना, जो भी एस सी बी सी या ओ बी सी से बिलोंग करते हैं जो भी स्टूडेंट, उन लोगों को ये याद रखना है कि 2019 या 2019 के बाद का नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब देखिए जिनके भी पास नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट नहीं है तो भी आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है, एक महीना फॉर्म फिलअप करने के दिए लिए दिया है आप लोगों को, ओके। तो आप लोग अभी से ही नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट निकलवा सकते हैं, दो तीन दिन लगते हैं, ओके। सिटी जैसे एरिया होती है, मेगा सिटी होती है, वहाँ पर आई थिंक एक हफ्ता लग, लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है ना। तो वो लोग अभी से ही नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट की प्रोसेस करवा दे ताकि सात आठ दिन में आपका नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट आपके पास आ जाएगा, तो आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, वरना आपको ना जनरल कैटेगरी में रखा जाएगा, ओके। उसके बाद देखिए कि मेडिकल सर्टिफिकेट जो होता है आपको देना पड़ेगा, जो भी फिजिकल या विजुअली हैंडीकैप्ड लोग हैं तो उनको मेडिकल सर्टिफिकेट भी देना होगा, उसकी जेरोक्स कॉपी देनी होगी, ओके। तो ये तो बात हो गई कि आप अगर एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हो तो आपके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पर सबमिट कराने होते हैं, ओके। चलें अब देखिए यहाँ पर आपको दिया है कि जब भी आप एग्ज़ाम देने जाओगे कि तो आपके पास क्या क्या होना चाहिए, ओके। वैसे भी वो आपके हॉल टिकट में लिखा हुआ होगा, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर देख लेना कि आपके पास एक तो है हॉल टिकट होनी चाहिए, ओके। उसके बाद आपके पास सिंपल सी सिंपल ट्रांसपोर्ट जो बॉल पॉइंट पेन आती है वो होनी चाहिए, इंक वाली साई वाली जो बॉल पेन आती है वो आपके पास नहीं होनी चाहिए, लेकिन सिंपल सी ट्रांसपेरेंट बॉल पॉइंट पेन होती है उसी को आपको लेकर जाना है, फेस मास्क लेकर जाना है, सैनिटाइज़र भी आपको लेकर जाना है, पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल भी आपको लेकर जानी है, यानी कि आप उस बॉटल को आर पार देख पाओ वैसी बॉटल को आपको पानी के लिए ले जानी है। और जो भी डायबिटीज़ के कैंडिडेट होते हैं वो लोग शुगर टैबलेट या फिर कोई भी फ्रूट लेकर जा सकते हैं, ओके। उसके बाद देखते हैं, अब मेन बात करते हैं, तो यहाँ पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, सारी की सारी आपको बता देती हूँ। जनरल इंस्ट्रक्शन है तो वो तो थोड़ा सा आप लोग ऐसे ही पढ़ लीजिएगा, ओके। अब देखिए यहाँ पर ना आपकी एग्ज़ाम है 26 दिसंबर 2021 को मैंने बता दिया आपको, टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट दी दी दे दी गई है, ओके। इसकी वेबसाइट है W W W dot Gujarat set dot A C dot in, या तो फिर आप ये वेबसाइट का भी यूज़ कर सकते हो W W W dot Gujarat set dot in, okay. अब देखिए आपका जो भी रिज़ल्ट होगा वो रिज़ल्ट आपको इंडिविजुअली आपको दिया नहीं जाएगा, आपको वेबसाइट पर जाकर ही आपको रिज़ल्ट को डाउनलोड करना होगा, ओके। ये बात यहाँ पर बताई गई है। चलें उसके बाद देखते हैं यहाँ पर आ जाते हैं कि जो भी आपकी सब्जेक्ट है, कौन कौन से सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों 25 सब्जेक्ट दिए हुए हैं, ओके। उन 25 सब्जेक्ट की यहाँ पर एग्ज़ाम होगी जी सेट में, ओके। और कौन से सब्जेक्ट में कौन से पीजी के सब्जेक्ट होनी चाहिए ये भी यहाँ पर बताया गया है, तो थोड़ा सा आप इसे भी रीड कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं बता देती हूँ, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि मैम एग्ज़ाम किस मीडियम में होगी, इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में या गुजराती मीडियम में, ओके। तो यहाँ पर बता देना चाहती हूँ कि यहाँ पर आपको दो ही लैंग्वेज दी हुई है, एक गुजराती और एक इंग्लिश, ओके। और हिंदी जो जो लैंग्वेज वाले स्टूडेंट है उनकी तो लैंग्वेज है उसी लैंग्वेज में उनको एग्ज़ाम देनी होगी। जैसे कि हिंदी वाले होंगे तो वो हिंदी में देंगे, गुजराती वाले होंगे गुजराती लैंग्वेज उनको मिलेगी, संस्कृत वाले को संस्कृति मिलेगी, उनको इंग्लिश नहीं मिलेगी, लैंग्वेज वाले को इंग्लिश नहीं मिलेगी सिवाय इंग्लिश लैंग्वेज वाले को, ओके। तो जो लोग जिन लोगों की इंग्लिश लैंग्वेज है उन लोगों का पेपर इंग्लिश में आएगा, गुजराती लैंग्वेज वालों को गुजराती में आएगा, जिनका सब्जेक्ट गुजराती है उसकी बात करें, ओके। हिंदी सब्जेक्ट वाले की एग्ज़ाम ओनली हिंदी में होगी, संस्कृत एग्ज़ाम वालों की एग्ज़ाम ओनली संस्कृत में होगी, ओके। ये बात आपको याद रखना है। अब देखिए मैथमेटिकल साइंस है, फिजिकल साइंस है, केमिकल साइंस है, लाइफ साइंस है, इनमें आपकी जो एग्ज़ाम होगी वो इंग्लिश मीडियम में ही होगी, ओके। और यहाँ पर आपको पीजी के सब्जेक्ट भी दिए हैं, कौन से सब्जेक्ट कौन से यहाँ पर सब्जेक्ट में मैच करेंगे, ओके। और एक बात याद रख लीजिए कि आपके जो भी पीजी के अंदर यानी कि आपके मास्टर डिग्री में जो भी आपका सब्जेक्ट था उसी सब्जेक्ट से आप GSET की एग्ज़ाम दे पाएंगे। ओके, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा सब लोग। उसके बाद देखिए हिंदी में हिंदी हिंदी में हिंदी सब्जेक्ट वाले हिंदी में ही एग्ज़ाम दे पाएंगे, गुजराती वाले गुजराती में, संस्कृत वाले संस्कृत में ही दे पाएंगे। ओके, अब देखिए हिस्ट्री वाले हैं, सोशियोलॉजी है, इकोनॉमिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, एजुकेशन है, साइकोलॉजी है, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस है, और उसके बाद देखिए लॉ है, कॉमर्स है, और उसके बाद फिज़िकल एजुकेशन है, होम साइंस है, सोशल वर्क है। ओके, ये सारे सब्जेक्ट वाले इंग्लिश और गुजराती दोनों लैंग्वेज में एग्ज़ाम दे पाएंगे। ओके, तो कुछ कॉमर्स वाले बच्चे थे वो तो बहुत कंफ्यूज हो गए थे कि मैम इंग्लिश में ही देना होगा ये वो, तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छी सी बात है कि वो लोग इंग्लिश और गुजराती दोनों लैंग्वेज में एग्ज़ाम दे पाएंगे। तो ये जो भी नाम मैंने बताया वो लोग इंग्लिश गुजराती में एग्ज़ाम दे पाएंगे। अब देखिए जो मैनेजमेंट वाले हैं, कंप्यूटर साइंस एंड एप्लीकेशन वाले हैं, वो लोगों को भी सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में ही देना होगा। अर्थ साइंस वाले को भी इंग्लिश में ही एग्ज़ाम देनी होगी। ओके, उसके बाद देखिए इंग्लिश वाले को तो इंग्लिश में ही देनी होगी। तो ये सारी बातें मैंने बता दी कि इंग्लिश और गुजराती में कैसे कौन से सब्जेक्ट में आ, कौन सी लैंग्वेज में आपको, यानी कि कौन से मीडियम में आप एग्ज़ाम दे पाओगे। ओके, चलिए उसके बाद देखते हैं आगे सेंटर की बात कर देते हैं। तो आउट स्टेट वाले जो बच्चे हैं वो कंफ्यूज हो गए थे कि मैम क्या हमें एग्ज़ाम कहाँ पर देनी होगी। तो यहाँ पर उन लोगों के लिए यहाँ पर क्लियर क्लियर कर लेती हूँ कि आपको यहाँ पर जितने भी सेंटर दिए ना उसी सेंटर में आपको एग्ज़ाम देनी होगी, और ये सारे के सारे सेंटर हैं वो हमारे गुजरात के हैं। ओके, तो आपको यहाँ पर मतलब समझना है कि आप कोई भी स्टेट से बिलोंग करते हो उससे कोई मतलब नहीं, आप जो भी स्टेट स्टेट से हो लेकिन आपको एग्ज़ाम देने तो गुजरात में ही आना पड़ेगा। ओके, और वो भी आपको ऑफलाइन एग्ज़ाम होती है, ये भी आपको बता देती हूँ, ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होती है यहाँ पर Gujarat SET की। तो यहाँ पर एग्ज़ाम भी आपकी ऑफलाइन होगी और आप लोगों को आउट स्टेट वालों को यहाँ पर गुजरात में आकर ही एग्ज़ाम देनी होगी। ओके, यहाँ पर सेंटर की बात कर देती हूँ, यहाँ पर ये कोड दिए हैं एक दो तीन चार पाँच, ये सारे कोड दिए हैं और यहाँ पर सेंटर के नाम दिए हुए, तो थोड़ा सा ये भी बता देती हूँ कौन कौन से सेंटर है। तो वडोदरा है, ओके, जहाँ से ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवा करवाई जाती है वो वडोदरा सेंटर है। उसके बाद अहमदाबाद है, राजकोट है, सूरत है, पाटन है, भावनगर है, वल्लभ विद्यानगर है, गोधरा है, जूनागढ़ है, वलसाड है और भुज है। ये सारे सेंटर पर से आपकी एग्ज़ाम हो होती है। तो यहाँ पर आप जो भी आपका एरिया नज़दीक होता है उसी एरिया में आप यहाँ से जो सेंटर दिए उस सेंटर पर जाकर आप एग्ज़ाम दे सकते हो। चलें फ़ी की बात करते हैं तो फ़ी देखिए जनरल कैटेगरी वाले हैं, ईडब्ल्यूएस वाले हैं, एसईबीसी यानी कि ओबीसी है, जिनके पास नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट है, ओके, वैसे लोगों को नौ सौ रुपये क्या है, फ़ीस है। और उसके बाद देखिए एस सी एस टी और थर्ड जेंडर कैंडिडेट है, उनकी फ़ीस है सात सौ रुपीज़, ओके। और उसके बाद पी डब्ल्यू डी है, जो फिजिकल हैंडीकैप्ड है, विजुअल हैंडीकैप्ड है, ऐसे कैंडिडेट की फ़ीस है हंड्रेड रुपीज़, ओके। अब बात करते हैं पेमेंट कैसे करना है। तो पेमेंट देखिए दोस्तों, आपको ऑनलाइन करना होगा, ऑफलाइन पेमेंट नहीं कर पाओगे, ओके। यहाँ पर सिंपल यहाँ पर स्पष्टली कहा गया है कि यहाँ पर आपको जो भी पेमेंट करना है वो ऑनलाइन मोड में करना है, और वो भी आप क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हो, या फिर नेट बैंकिंग से आप क्या कर सकते हो, पेमेंट कर सकते हो, ओके। और वो भी आपको जो पेमेंट की पी पी फ़ी पेमेंट है उसका स्टेप वन है वो आपको वहाँ पर दिखेगा, और उसमें आपको क्या करना है, जब भी आप पेमेंट कर लेते हो तो वहाँ पर जब भी आप स्टेप वन भरोगे वहाँ पर आपको आपकी जो भी पेमेंट किया है उसका ऑर्डर नंबर और S B I E reference I D आपको दिया होगा, तो वो रेफरेंस I D आपको वहाँ पर डालना होगा, ओके। तो ये भी आपको वहाँ पर पूछा जाएगा। जैसे कि आपको पता है कि जैसे आप ऑनलाइन करते हैं तो ऑनलाइन करते वक्त आपके पास मैसेज आता है, सिंपल सा एसएमएस आता है, तो उस एसएमएस में आपको ऑर्डर नंबर भी दिया होगा और S B I E pay reference ID भी दिया होगा, तो उस रेफरेंस आईडी को वहाँ पर डालना होगा, ओके। तब जाकर आपका स्टेप वन कंप्लीट होगा और स्टेप टू आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, उससे पहले आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे, ओके। तो ये बात हो गई आपकी फ़ी की, ओके। उसके बाद देखिए candidate condition of eligibility, eligibility कितनी होनी चाहिए, ओके। तो यहाँ पर इसके बारे में भी थोड़ा सा बता देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए कि जो लोग जनरल कैटेगरी से अनरिजर्व्ड है, ओके, जनरल ईडब्ल्यूएस में आते हैं, तो उन लोगों को आ, मास्टर डिग्री में, ओके, मास्टर डिग्री या फिर उसके इक्वल जो भी एग्जामिनेशन होती है, आप लोगों को पता होगा कि उसमें कौन कौन से एग्जामिनेशन इसके इक्वल होती हैं, ओके। अगर आपको नहीं पता है तो आप यहाँ पर वेबसाइट पर जाकर भी चेक कर सकते हो, ओके। तो यहाँ पर देखिए उसके लिए आपके 55% मार्क्स होने चाहिए, ओके, जनरल अनरिजर्व और आपकी जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले लोगों के लिए। और बात करते हैं S C, S T, O B C, P W D यानी कि फिजिकल हैंडीकैप्ड है, विजुअली हैंडीकैप्ड है, तो ऐसे लोगों को मास्टर डिग्री में 50% मार्क्स होने चाहिए, ओके। चलिए उसके बाद बात करते हैं एज लिमिट। तो बहुत सारे बच्चे कल पूछ रहे थे कि मैम एज लिमिट क्या है, तो मैंने बताया कि नो एज लिमिट कोई नहीं है। तो वो बोल रहे थे कि मैम यूजीसी नेट में तो हाँ बिल्कुल भी है, यूजीसी नेट में एज लिमिट है, लेकिन GSET में बिल्कुल भी एज लिमिट नहीं है। तो ये भी याद रखिएगा, आप जब तक एग्ज़ाम दे पाते हो तब तक आप एग्ज़ाम दे पाते हो, यहाँ पर एज लिमिट बिल्कुल भी नहीं है, ओके। फिर यहाँ पर आगे बात करते हैं।
जो भी उसका शेड्यूल होता है, किस टाइप का होता है पेपर का, ओके। तो ये थोड़ी सी पेपर स्टाइल भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपके पास दो पेपर आएंगे, पेपर वन और पेपर टू, दोनों साथ में ही देंगे, ओके। पहले क्या होता था कि पेपर वन और पेपर टू दोनों अलग अलग देते थे, लेकिन अब ना दोनों को साथ में ही दिया जाता है। पेपर वन और पेपर टू दोनों को क्या करते हैं, साथ में ही दे देते हैं आपको। तो यहाँ पर पेपर वन और पेपर टू आपको दिया जाएगा। उसमें पेपर वन होगा वो आपका सौ मार्क्स का होगा और फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, यानी कि एक क्वेश्चन के आपके दो मार्क्स होंगे, ओके। और यहाँ पर पेपर टू जो होगा वो आपका सब्जेक्ट का होगा। जो पेपर टू है वो आपके सब्जेक्ट का होगा, जो भी आपके मास्टर डिग्री में जो भी सब्जेक्ट था उसके रिलेटेड आपका पेपर टू होगा। और पेपर वन जो होगा वो जनरल होगा, यानी कि सबको सेम पेपर होगा। पेपर वन जो होगा ना वो सबको सेम होगा, और पेपर टू होगा वो आपके आपके जो भी सब्जेक्ट है उसके रिलेटेड यहाँ पर पेपर होगा, ओके। तो सब्जेक्ट वाला जो पेपर है यानी कि पेपर टू है उसमें दो सौ मार्क्स होंगे और उसमें क्वेश्चन आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, ओके। और यहाँ पर भी यही होता है कि एक क्वेश्चन के आपको दो मार्क्स मिलेंगे, ओके। और यहाँ पर ये बात याद रखिए कि यहाँ पर कोई भी नेगेटिव स्कोर नहीं है, ओके। आपके जो करेक्ट होते हैं तो उसके दो मार्क्स मिलेंगे, इनकरेक्ट होंगे तो उसमें आपके माइनस नहीं होंगे, यानी कि आपके नेगेटिव स्कोर यहाँ पर नहीं है। और यहाँ पर देखिए तीन घंटे का आपको टाइम मिलेगा और टाइम भी यहाँ पर दिया हुआ है साढ़े नौ से साढ़े बजे का, साढ़े बारह बजे का आपका टाइम है, ओके। अब देखिए आगे यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए no negative marks for incorrect answer, okay. तो यहाँ पर ये भी मैंने बता दिया कि नेगेटिव मार्क्स नहीं है, और ये भी मैंने बता दिया कि इसके लिए दो दो मार्क्स होते हैं, एक क्वेश्चन के लिए आपके दो मार्क्स आपको दिए जाएंगे, ओके। यहाँ पर बताया है, देखिए ये पेपर वन के लिए है, ये पेपर टू के लिए दो मार्क्स है, ओके। चलें, यहाँ पर डिसेबिलिटी वालों के लिए भी सूचना है, तो थोड़ी सी ये भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, ओके। अब देखिए सिलेबस क्या होगा, तो सिलेबस आपका यूजीसी नेट या फिर जो साइंस वाले हैं उनका सी सर नेट होता है, उसका जो सिलेबस होगा वही सिलेबस आपका GSET में होगा, ओके। सिर्फ यहाँ पर डिफरेंस इतना होगा कि यहाँ पर जो यूजीसी नेट का जो आपकी एग्ज़ाम होती है ना वो इंग्लिश और हिंदी में होती है, है ना, इंग्लिश और हिंदी में होती है, जबकि हमारे यहाँ GSET की जो भी एग्ज़ाम होती है वो इंग्लिश और गुजराती में होती है। तो ये भी आप याद रखिएगा, सिर्फ गुजराती और हिंदी, बस यही डिफरेंस होता है गुजराती और हिंदी का, ओके, इन दोनों के बीच में। बाकी सेम सिलेबस है आपका, वही का वो जो यूजीसी नेट का सिलेबस है या फिर जो साइंस वाले हैं उनका जो सी सर का नेट का जो सिलेबस है वही का वही सिलेबस आपका GSET के अंदर है, ओके। और वो भी आपके वेबसाइट पर आपको दिया हुआ है, मैं आप, आपको आगे बता दूंगी कि कैसे आपको सिलेबस डाउनलोड करना है, ओके। चलिए अब देखिए यहाँ पर जो भी रिज़ल्ट होता है तो वो रिज़ल्ट कैसे बनता है उसका क्राइटेरिया भी दिया हुआ है। तो अगर आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि सिक्स परसेंट लोगों को ही यहाँ पर क्या किया जाता है, पास किया जाता है। ओके, मान लीजिए कि हंड्रेड लोगों ने, मान लीजिए कि कोई भी सब्जेक्ट है, कॉमर्स का सब्जेक्ट है, ओके, कॉमर्स के सब्जेक्ट में मान लीजिए कि हंड्रेड लोगों ने एग्ज़ाम दी है, ओके, एग्ज़ाम देने वालों की बात करें तो कॉमर्स में हंड्रेड लोगों ने एग्ज़ाम दी है और मान लीजिए कि उनमें से पचास लोग क्या हो गए, पास हो गए। तो इस पचास लोगों में से क्या किया जाता है, कैटेगरी वाइज सिक्स सिक्स परसेंट लोगों को लिया जाता है। ओके, यानी कि जनरल कैटेगरी वाले होंगे तो उनमें पचास में से सिक्स परसेंट लोग जनरल कैटेगरी वालों को लेंगे। ओके, उसमें भी क्राइटेरिया होगा कि देखिए सिक्स परसेंट में भी यहाँ पर ये देखा जाएगा कि जनरल कैटेगरी वालों की सीट कितनी होती है, फिफ्टी परसेंट होती है ना, ओबीसी वालों की कितनी होती है, एससीबीसी वालों की तो थर्टी थ्री परसेंट होती है। तो इस वे में यहाँ पर पूरा का पूरा क्राइटेरिया तय किया जाता है। ओके, तो थोड़ा सा ये भी यहाँ पर डिटेल्स में दिया है तो उसे थोड़ा सा देख लीजिएगा आप लोग। ओके, क्योंकि मैं यहाँ पर समझाने जाऊँगी तो वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा। ओके, हॉल टिकट की बात की रही तो हॉल टिकट आपको एग्ज़ाम के सात दिन पहले आपकी वेबसाइट पर यहाँ पर रखी जाएंगी और वेबसाइट पर से आपको क्या करनी पड़ेगी, डाउनलोड करनी पड़ेगी। ओके, आपको कहीं पर भी वो हॉल टिकट आपको घर पर भेजी नहीं जाएगी, आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन साइट वेबसाइट पर ही रखी जाएंगी। आपको वेबसाइट को चेक करता रह करते रहना चाहिए, करते रहना होगा। ओके, जैसे जैसे आपकी कोई भी Notification आपकी आती है तो आपको मेल या मैसेज करके कोई भी Notification नहीं दी जाएगी, आपको डेली वेबसाइट को चेक करते रहना रहना होगा। ओके, चलिए फिर यहाँ पर देखिए कि कैसे अप्लाई करना है, तो अप्लाई के बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी क्योंकि यहाँ पर वीडियो बनाने जाओगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए अप्लाई अप्लाई करने के लिए जैसे ही वेबसाइट में ऑप्शन खुलेगा मैं तुरंत ही उसमें फॉर्म फिलअप करके आप लोगों तक उसका वीडियो भी आप लोगों तक शेयर करूंगी कि किस तरीके से आपको फॉर्म को फिलअप करना है। ओके, तो तब तक आपको धैर्य बनाए रखना है। आज शाम तक मैं फॉर्म फिलअप कर दूंगी, जैसे ही साइट पर फॉर्म फिलअप करने के लिए ऑप्शन खुलेगा तुरंत ही हम ट्राई करेंगे और शाम तक वीडियो बनाकर आप तक शेयर करने की कोशिश करूंगी। ओके, तो ये थोड़ी सी सारी जानकारी थी, ये फॉर्म फिलअप की जानकारी है। ओके, तो ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बता दी हैं। I hope आपको यहाँ से कोई भी क्वेश्चन अभी नहीं रहा होगा। ओके, और अब थोड़ा सा हम बैक चलते हैं और देखते हैं कि सिलेबस कैसे आपको डाउनलोड करना है। रुको भाई, ओके, चलिए हम ना वेबसाइट पर आ गए वापस। ओके, अब देखिए यहाँ से आपको सिलेबस कहाँ से डाउनलोड करना है, तो जैसे ही आप होम पेज पर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर जो फंक्शन आपको दिख रहा है वैसे फंक्शन आपको अगर आप लैपटॉप कंप्यूटर में ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर ऐसे आपको रो में दिखेगा, और अगर आप मोबाइल में देख रहे हैं तो मोबाइल में आपको कॉलम में ये सारे आपको दिखेंगे। ओके, तो यहाँ पर देखिए आपको सब सिलेबस दिया हुआ है, उस पर क्लिक करना है, कुछ भी नहीं करना। सिलेबस आपका इंग्लिश और गुजराती मीडियम में दिया हुआ है, जो भी इंग्लिश इंग्लिश वाले जो भी सब्जेक्ट होंगे उनको इंग्लिश में ही दिया होगा, और जहाँ पर इंग्लिश और गुजराती दोनों मीडियम से आप लोग एग्ज़ाम दे पाते होंगे उनमें आपको गुजराती और इंग्लिश दोनों में आपको सिलेबस दिया होगा। पेपर वन का सिलेबस आपको इंग्लिश और गुजराती दोनों में दिया हुआ है, तो यहाँ पर जैसे ही पेपर वन पर आप क्लिक करोगे तो आपको दोनों लैंग्वेज में यहाँ पर सिलेबस मिल जाएगा। ओके, उसके बाद देखिए देखिए यहाँ पर मैथमेटिकल साइंस में हमने क्या बताया था कि ओनली इंग्लिश में ही उनकी एग्ज़ाम होती है, तो यहाँ पर देखिए डायरेक्टली आपको डाउनलोड दिया जाएगा, यानी कि ये ओनली इंग्लिश में ही आपका पेपर यहाँ पर सिलेबस डाउनलोड होगा। ओके, जैसे कि मान लीजिए कि हम देख लेते हैं हिस्ट्री, तो हिस्ट्री का हिंदी इंग्लिश और गुजराती देखा था, तो यहाँ पर देखिए हिस्ट्री का आपको इंग्लिश और गुजराती दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पर सिलेबस मिल जाएगा। तो जो भी एग्ज़ाम आप जिस मीडियम से दे पाने वाले होंगे उसके जो भी रूल्स रेगुलेशन होंगे उसके मुताबिक आपकी यहाँ पर सिलेबस में भी लैंग्वेज दी हुई है और इंग्लिश और गुजराती दोनों में आप क्या कर पाओगे, यहाँ पर डाउनलोड कर पाओगे। तो ये बात हो गई सिलेबस कैसे डाउनलोड करना है, ये भी मैंने आपको बता दिया। ओके, और अगर आपको अदर कुछ भी जानकारी चाहिए तो यहाँ पर आपको सारे के सारे फंक्शन दिए हुए हैं, उस पर जाकर आप सारे के सारे डिटेल्स प्राप्त कर पाते हैं, कर सकते हो। ओके, तो I hope आप लोगों को इसमें अच्छे से समझ में आ गया। अगर कोई भी क्वेश्चन रहता है इसके बाद भी तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, या तो फिर हमारा जो GSET का जो ग्रुप है उस ग्रुप में आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा, मैं कोशिश करूंगी आपके सारे के सारे क्वेश्चन के आंसर देने की। ओके, तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही अभी, और जैसे ही हमारा रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन खुलेगा तुरंत ही मैं वीडियो बनाकर आप लोगों तक शाम तक पहुंचा दूंगी। ओके, तो चलिए दोस्तों अभी के लिए thank you so much.